बच्चों, ये क्या है? ये सीडी केस है। आपने देखा होगा, इसमें सीडीज को रखा जाता है ताकि ये सुरक्षित रहे। अब इस सीडी केस में से मुझे सीडी बाहर निकालना है, तो मैं क्या करूँगी, इसके कवर को खोलूँगी और इसका कवर कुछ ऐसा है कि इसको घुमाने से ही ये खुलेगा। मतलब इसके कवर में मुझे घूर्णी गति उत्पन्न करना है। और इससे पहले हम लोगों ने जाना था कि घूर्णन अक्ष से जितनी दूरी पर बल लगाया जाए उतना वो आसानी से खुल जाता है। तो यहाँ हम देख रहे हैं इस सीडी केस में अंदर एक काले रंग का आ, स्टैंड टाइप का है। एक्चुअली वो घूर्णन अक्ष की जैसे ही काम करेगा क्योंकि वो इसके सेंटर में है और यहाँ से ये डीवीडी केस का जो कवर है उसकी दूरी बहुत अधिक है। इसका मतलब यहाँ पर अगर बल लगाया जाए तो ये आसानी से खुल जाना चाहिए। तो मैं इस पर बल लगाती हूँ और वो बल इसकी क्रिया रेखा से डिफरेंट होना चाहिए, क्योंकि यदि मैं केवल इसको ऐसा पकड़ के खींचने का प्रयास करूँगी तो ये खुलेगा नहीं। तो हमको इसमें जो बल लगाना है उसकी दिशा इस सतह पर स्पर्श रेखी होनी चाहिए, यानी कि टेंजेंशियल, और उसी के बाद ही ये डीवीडी केस खुलेगा। तो चलो इस पर बल लगाते हैं। मैं इस पर बल लगाती हूँ। हम देख रहे हैं बच्चों कि बल लगाने के बावजूद भी ये सीडी केस नहीं खुल रहा है। क्यों नहीं खुल रहा है? क्योंकि थोड़ा टाइट है। तो मैं और जोर से भी बल लगाऊंगी तो भी इसे खोलने का प्रयास कर रही हूँ। वैसे यहाँ लिखा है इस डायरेक्शन में घुमाने से ये अनलॉक होगा, पर फिर भी ये नहीं खुल रहा है क्योंकि यहाँ पर मैंने एक ही सतह पर बल लगाया। और इससे पहले हमने देखा था कि एक पॉइंट पर यदि हम बल लगाते हैं वस्तु के, जो कि घूर्णन अक्ष से काफ़ी दूरी पर है, उस समय पर वो घूर्णी गति उत्पन्न कर रहा था। पर किसी वस्तु में ऐसा होता है कि हम एक पॉइंट पर बल लगाते हैं तो वो फिर भी खुलता नहीं है, चाहे वो कितना भी घूर्णन अक्ष से दूर हो। मतलब ये बल इसमें घूर्णी गति उत्पन्न नहीं कर सकता। इसके लिए हम खोलने के लिए हम दोनों साइड बल लगाएंगे। इस सीडी केस के दोनों छोर पर, मतलब इसका जो डायामीटर होगा इसके दोनों पॉइंट्स पर हम बल लगाएंगे और दोनों पॉइंट्स पर यदि एक ही डायरेक्शन में बल लगाएं तब भी ये नहीं खुलेगा। तुमको ये बल कैसे लगाना पड़ता है? विपरीत डायरेक्शन में। देखिए ऐसे हमने इसको पकड़ा और अब मैं इसे घुमाती हूँ तो ये आसानी से खुल जाएगा। देखिए ये ओपन हो गया। हम इसको फिर से एक बार देखते हैं। मैंने इसको पकड़ा और आसानी से इसको घुमाकर हम इसे खोल सकते हैं। और इस प्रकार हम देखें तो इस डीवीडी केस पर मैंने इसके डायामीटर के दोनों छोरों पर बल लगाया और ये दोनों ही बल इस अंगूठे और इस उंगली की सहायता से लगाया। दोनों ही बल की डायरेक्शन अलग-अलग थी। जब मैं इसको घुमा रही थी तो अंगूठा मेरा आगे की तरफ घूम रहा था और उंगलियां मेरी मेरे तरफ आ रही थी, यानी कि पीछे की ओर आ रही थी। तो ये दोनों बल विपरीत दिशा में काम कर रहे थे और ऐसे बल जो विपरीत दिशा में कार्य करते हैं और दोनों बराबर होते हैं, इसे हम बल युग्म कहते हैं। और बल युग्म के लिए एक खास बात होती है कि इनकी क्रिया रेखा अलग-अलग होनी चाहिए। मान लीजिए मैं दो बराबर बल लगा दूं और दोनों को इस प्रकार खींचने का प्रयास करूं, तो क्या ये सीडी केस खुलेगा? नहीं, क्योंकि यहाँ पर दोनों बल की क्रिया रेखा एक ही हो जाएगी और दोनों बराबर और विपरीत बल यदि एक ही क्रिया रेखा में काम करेंगे तो वो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। इसलिए बल होते हुए भी नेट बल यानी कि परिणामी बल वहां पर शून्य हो जाएगा। अब ऐसी और कौन-कौन सी वस्तुएं हैं जिसमें आप घूर्णी गति बल युग्म लगाकर करते हैं, मतलब दो बराबर विपरीत बल अलग-अलग क्रिया में रेखा में कार्य कर रही है, ऐसे बलों का इस्तेमाल करके आप खोलते हैं। जैसे कि ये बॉटल का ढक्कन, इसे खोलने के लिए भी हम अंगूठा और उंगली को अलग-अलग डायरेक्शन में घुमाते हैं और इस प्रकार हम घुमाते हुए इस बॉटल के ढक्कन को भी खोल लेते हैं। और ये स्क्रू ड्राइवर आपने देखा होगा, जब इसे हम स्क्रू खोलते हैं तो चाहे क्लॉकवाइज घुमाना हो चाहे एंटी क्लॉकवाइज, मतलब जब इसमें घूर्णी गति उत्पन्न करनी हो तब आप इसे दोनों साइड से पकड़ते हैं और इस प्रकार इसको घुमाते हैं, चाहे क्लॉकवाइज घुमाएं चाहे एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं। यहाँ पर भी इसके घूर्णन अक्ष से यदि हम देखें इस वस्तु पर, इसके डायामीटर पर, इसके छोरों पर, या बोल सकते हैं इस स्क्रू ड्राइवर की परिधि पर, हम दो विपरीत जगहों पर अलग-अलग बिंदुओं पर बराबर और विपरीत बल लगा रहे हैं। ये पेंसिल तो आप छीलते ही होंगे इस शार्पनर की सहायता से। इसमें भी कैसे करते हैं, इसको रोटेट करना है। रोटेट करने के लिए हम पेंसिल को एक साइड नहीं पकड़ते, हम दोनों साइड से इसे पकड़ते हैं और फिर इसे घुमाने का प्रयास करते हैं। और देखिए कितने अच्छे से ये पेंसिल शार्प होते जा रहा है और ये छिला जाता है। और भी कई उदाहरण हैं दैनिक जीवन में। आप अपनी मम्मी को किचन में काम करते देखते होंगे, मम्मी दाल बनाती है, दाल बनाने के बाद उस दाल को कितने अच्छे से चर्नर से घोटती है। आपने देखा है मथनी, उसमें आराम से उससे घोटती है। उसमें भी आप देखेंगे वो चर्नर को दोनों साइड से पकड़ती है और उसमें हाथ का मूवमेंट दोनों एक ही डायरेक्शन में नहीं होता। एक हाथ अगर आगे बढ़ता है तो दूसरा पीछे की ओर आता है, यानी एक बल आगे की तरफ होता है, दूसरा बल पीछे की तरफ। चर्नर एक डायरेक्शन में घूमता है, फिर उसको रिवर्स घुमाने के लिए हाथों को रिवर्स करती है, मतलब बल की डायरेक्शन विपरीत करती है। वैसे ही यदि मक्खन निकालना होता है, आपने देखा होगा, अभी तो खैर हम मक्खन निकालने के लिए मिक्सी में फेंट देते हैं मलाई को, पर पहले इस प्रकार के उपकरण का इस्तेमाल किया जाता था। एक मटका होता था जिसमें कि एक लकड़ी लगी होती थी और उस लकड़ी को रस्सी की सहायता से हिलाते थे। और कैसे हिलाते थे? दोनों रस्सी को एक ही डायरेक्शन में नहीं खींचते हैं, वहाँ पे भी एक रस्सी को आगे और पीछे, इस तरीके से वहाँ पर भी लकड़ी को दो विपरीत डायरेक्शन में बराबर और विपरीत बल दिया जाता था, जिनकी क्रिया रेखा अलग-अलग होती थी और उसी के कारण ही ये लकड़ी घूमने लगता था।
और आप मस्त मक्खन का मजा ले पाते थे। तो बच्चों, ऐसे दैनिक जीवन में कई उदाहरण हैं जहां पर आप बल युग्म का आघूर्ण इस्तेमाल करते हैं किसी वस्तु में घूर्णी गति उत्पन्न करने के लिए। जैसे कि आप रोज़ सवेरे उठकर अपना चेहरा पानी से धोने जाते होंगे तो आप नल खोलते होंगे। नल खोलने के लिए भी आप अपने एक अंगूठे से या एक उंगली से नल नहीं खोल सकते। उसकी टोटी को खोलने के लिए आपको दोनों का सहारा लेना पड़ता है और उस समय आप नोटिस करिएगा कि उंगली और अंगूठे का डायरेक्शन कैसा है। और इस प्रकार आप अगर कोई भी वस्तु में घूर्णी गति उत्पन्न करेंगे तो आप ज़रूर इस बात को सोचिए कि यहाँ पर टॉर्क लग रहा है, यानी कि बल युग्म आप यहाँ पर लगा रहे हैं जिसके कारण वस्तु में घूर्णी गति उत्पन्न हो रही है, और ये दोनों बल युग्म की दिशा क्या है। अभी तक हमने किसी पिंड को घुमाने के लिए घूर्णन अक्ष से एक दूरी पर बल लगाया था और उसमें घूर्णी गति उत्पन्न हो रही थी, मतलब उस बल के आघूर्ण का सूत्र हमने ज्ञात किया था। और ये सूत्र होता है आघूर्ण बराबर बल इंटू घूर्णन अक्ष से दूरी। इस सूत्र से हम बल आघूर्ण का आ, मान ज्ञात कर रहे थे। मान लीजिए हम इस सीडी केस की तरह ही यहाँ पर एक एग्जाम्पल कंसीडर कर रहे हैं, जैसे कि सीडी कवर के हमने दोनों छोरों पर बल लगाया था, तो मान लीजिए उसकी व्यास को हम ए बी लिख रहे हैं। अब इसके एक छोर पर हमने एक डायरेक्शन में बल लगाया था, दूसरे छोर पे दूसरे डायरेक्शन पे बल लगाया था। मान लीजिए इन दोनों बल को हम एफ से दर्शा रहे हैं, ये दोनों बल बराबर हैं, एक दूसरे से विपरीत दिशा पे है, इनकी क्रिया रेखा भी अलग-अलग है। और ये सीडी कवर अगर दो विपरीत बल इस तरह से लगाए जाएं तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमना प्रारंभ किया था, जिसका घूर्णन अक्ष इस ओ बिंदु पर होगा, यानी कि जो उसके अंदर काले रंग का स्टैंड दिख रहा था सीडीज को डालने के लिए, वो उसका घूर्णन अक्ष होगा। अब मान लीजिए कि हमको इस बल युग्म का आघूर्ण ज्ञात करना है, तो हम इन दोनों बलों का आघूर्ण निकाल लेते हैं। इस ए बिंदु पर बल नीचे की तरफ काम कर रहा है और इसकी घूर्णन अक्ष से दूरी ए ओ है, तो इस बल का आघूर्ण होगा F into ओ ए। वैसे ही यदि हम बी बिंदु पर लगने वाले बल का आघूर्ण ज्ञात करें तो ये होगा F into O B. और यहाँ पर हम देखें तो ये दोनों ही बल की दिशा एंटी क्लॉकवाइज है, घड़ी की विपरीत दिशा में। तो जब हम कुल आघूर्ण निकालेंगे, यानी कि इस बल युग्म का आघूर्ण निकालेंगे, तो हम लिखेंगे टाउ बराबर F into O A plus F into O B, क्योंकि ये दोनों बल वामावर्त घुमा रहे हैं, यानी कि घड़ी की विपरीत दिशा में, इसलिए हमने यहाँ पे ऐड किया है। अगर दोनों अलग-अलग डायरेक्शन में घुमा रहे होते तो उस समय हम यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करते। आगे भी हम किसी एग्जाम्पल में देखेंगे कि अगर इस प्रकार कार्य करेंगे तो हम क्यों वहाँ पर माइनस चिन्ह का इस्तेमाल करेंगे। तो फिलहाल यहाँ पर दोनों की दिशा वामावर्त है, एंटी क्लॉकवाइज है, इसलिए हमने यहाँ पर जोड़ दिया।
अब ये जगह टाउ बराबर एफ कॉमन ले लेते हैं, होगा O A plus O B, और O A plus O B यानी कि ए से लेकर बी तक की दूरी है, तो हम लिखेंगे टाउ बराबर एफ इंटू ए बी, यानी कि दोनों बलों के बीच में लंबवत दूरी। तो इस प्रकार टाउ का, टॉर्क का फॉर्मूला हो जाता है टाउ बराबर एफ इंटू दोनों बलों के बीच में लंबवत दूरी। और इस लंबवत दूरी को हम लोग बल युग्म की भुजा कहते हैं और अंग्रेजी में इसे हम लीवर आर्म के नाम से जानते हैं। तो ये है बल युग्म के आघूर्ण का सूत्र। जैसे कि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि बल की दिशा जिस प्रकार होगी, आघूर्ण भी उसी के अकॉर्डिंग ही उत्पन्न होगा। यदि हम यहाँ पर इस कंडीशन में देख रहे हैं एक बल ऊपर और एक बल नीचे की तरफ लगा रहे हैं, तो यहाँ पे आघूर्ण एंटी क्लॉकवाइज होगा। यदि बल की दिशा रिवर्स कर देंगे तो यहाँ पे आघूर्ण क्लॉकवाइज होगा। इसका मतलब बल युग्म का आघूर्ण यानी कि टॉर्क एक सदिश राशि है जिसकी दिशा होती है। अब इसकी दिशा क्या होगी? यहाँ पर हम देख रहे हैं एफ भी सदिश राशि है और डी भी सदिश राशि है, दोनों के बीच की दूरी। तो यहाँ से हम देखें कि बल युग्म का आघूर्ण एक सदिश राशि है और यदि ये सदिश राशि है तो इसकी दिशा भी होगी। और इस प्रकार इसकी दिशा के अनुसार हम बल युग्म के आघूर्ण को दो प्रकार में बांटते हैं, धनात्मक बल युग्म का आघूर्ण और ऋणात्मक बल युग्म का आघूर्ण। इसकी दिशा को याद करने का बच्चों एक सिंपल तरीका है। हम जब नंबर लाइन बनाते हैं तो बीच में हम सेंटर में ज़ीरो लिखते हैं और इस तरह जो राशि रहती है उसको धनात्मक लेते हैं और इस तरफ जो राशि रहती है उसको ऋणात्मक। वैसे ही हम ज़ीरो के ऊपर वाली राशि को धनात्मक लिखते हैं और नीचे वाली राशि को हम ऋणात्मक लिखते हैं। अब टाउ का डायरेक्शन निकालना हो तो इसमें हम बहुत सारे नियमों का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सबसे इजी तरीका है राइट हैंड के अंगूठे का नियम। इसकी सहायता से आप आसानी से इस टाउ की दिशा को ज्ञात कर सकते हैं। मान लीजिए कि बल इस प्रकार कार्य कर रहा है कि इधर ऊपर की ओर है, उधर नीचे की ओर है, तो आप अपनी उंगलियों को इस प्रकार फोल्ड करेंगे। ठीक है, एक बल ऊपर था, एक बल नीचे की ओर, तो ऊपर से नीचे की ओर हम फोल्ड करते हैं। आपका अंगूठा किस तरफ होगा? ये इस बोर्ड के लंबवत सामने की ओर हो रहा है, और यदि आपने कॉपी में बनाया डायग्राम तो इसके कॉपी के तल के लंबवत ऊपर की ओर आएगा, और ऊपर की ओर यदि आता है तो आप उसे धनात्मक लेंगे। यदि कोई बल वस्तु में एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूर्णी गति उत्पन्न करता है तो उसके बल युग्म का आघूर्ण धनात्मक होता है, यानी कि पॉजिटिव होता है। अब इसके विपरीत देखते हैं। अभी हमने दो बल को इस डायरेक्शन में ले लिया है, अब आपको इसकी दिशा ज्ञात करनी है, तो राइट हैंड लेंगे, लेफ्ट हैंड बिल्कुल इस्तेमाल ना करें, वरना आपका जो कैलकुलेशन है उसके अनुसार दिशा गलत हो जाएगी। तो राइट हैंड के अनुसार मैं अपनी उंगलियों को इस बल से इस बल की ओर कर्ल कर रही हूँ, मोड़ रही हूँ। तो अंगूठा कैसे हो रहा है? इस बोर्ड के लंबवत अंदर की ओर। और यदि आप कॉपी में बना रहे हैं तो आपके कॉपी के कागज तल के लंबवत नीचे की ओर आएगा। यदि नीचे की ओर आ रहा है मतलब उसको आप ऋणात्मक लिखेंगे। इस प्रकार जो बल युग्म वस्तु में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूर्णी गति उत्पन्न करता है उसका टॉर्क, उसके बल युग्म का आघूर्ण ऋणात्मक लिया जाता है। तो इस प्रकार बच्चों, अब आप बल युग्म के आघूर्ण की दिशा बताने में गलती नहीं करेंगे और वो धनात्मक है कि ऋणात्मक है ये भी अच्छी तरीके से दोनों में अंतर स्पष्ट कर सकेंगे। अब देखते हैं इस बल युग्म के आघूर्ण का मात्रक क्या है। हमने जाना टाउ बराबर F into perpendicular distance. F का मात्रक यानी कि बल का मात्रक जिसे हम लोग न्यूटन से दर्शाते हैं, और डिस्टेंस का मात्रक होता है मीटर, तो टाउ बराबर होता है न्यूटन इंटू मीटर। बच्चों, जब हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हैं, पीएमटी हो चाहे पीईटी हो, मतलब जब आप मेडिकल की या फिर इंजीनियरिंग की तैयारी करते हैं तो ये डायमेंशनल फॉर्मूले ज़रूर पूछे जाते हैं। तो आप क्लास 11 से ही कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट राशियां हैं उनके डायमेंशनल फॉर्मूले अभी से याद रखें। तो इस टॉर्क का डायमेंशनल फार्मूला भी पूछा जाता है। तो डायमेंशनल फार्मूला लिखते हैं। न्यूटन का डायमेंशनल फार्मूला होता है M L T minus two, जबकि मीटर का डायमेंशनल फार्मूला होता है एल। तो इस प्रकार टॉर्क का डायमेंशनल फार्मूला होता है M L square T minus two. तो इस प्रकार बच्चों, हमने इस बल युग्म के आघूर्ण का सूत्र देखा, इसकी दिशा देखी, इसके प्रकार देखे, इसका मात्रक तथा विमीय सूत्र देखा। अब चलिए हम आगे घूर्णी गति के लिए गति के समीकरण लिखें। जैसा हमने रेखीय गति में गति के तीन समीकरण लिखे थे, ये तीनों समीकरण आपको याद होंगे और ये याद रहने भी चाहिए, क्योंकि जब भी हम किसी वस्तु की गति का अध्ययन करते हैं तो ये तीनों समीकरणों से बंधे हुए होते हैं और ये समीकरण हमको कक्षा नौवीं से पढ़ते पढ़ते बिल्कुल याद हो जाते हैं। तो आपको भी ये तीनों समीकरण याद होंगे। पहला समीकरण होता है v is equal to U plus A T, दूसरा s is equal to U T plus half A T square, तीसरा v square equal to U square plus two A S. जहां इन चिन्हों के विशेष महत्व है, ये एक विशेष टर्म्स के लिए दर्शाए जाते हैं। ये जो हमने यहाँ पर ये तीन इक्वेशन लिखे हैं, यदि उसको हम शब्दों में कहें तो यहाँ पर कोई वस्तु है जो आरंभिक वेग u से गति करना प्रारंभ की है और t समय के पश्चात उसमें अंतिम वेग v होता है और इस गति में वस्तु द्वारा तय किया गया विस्थापन s होता है, जबकि वस्तु का त्वरण यहाँ पर a से दर्शाया जाता है। और यह एक समान त्वरित गति के लिए तीन समीकरण है, जहाँ पे वस्तु का त्वरण एक समान था। यदि इन्हीं समीकरणों को मैं घूर्णी गति के लिए लिखूं तो समीकरण तो वही रहेगा, लेकिन यहाँ पर नोटेशंस चेंज हो जाएँगे। जब हम रेखीय गति की बात कर रहे होते हैं, वस्तु ट्रांसलेटरी मोशन कर रहा है, उस समय इन सारे शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जब वस्तु घूर्णी गति कर रहा हो या फिर वृत्तीय गति कर रहा हो, दोनों में ही फर्क है। जब हम घूर्णी गति की बात करते हैं तो वस्तु अपने अक्ष के परितः घूम रहा होता है, जबकि वृत्तीय गति की बात कर रहे हैं तो वस्तु किसी बिंदु के सापेक्ष उसके चारों ओर घूम रहा होता है, या यूँ कहें तो उसका घूर्णन अक्ष उसके वस्तु के बाहर होता है। लेकिन दोनों ही कंडीशन में वो घूम रहा है और उस कंडीशन में हम साधारण शब्दों का इस्तेमाल ना करके उसके आगे कोणीय शब्द लगा देते हैं, जैसे कि कोणीय विस्थापन, कोणीय वेग, कोणीय त्वरण, और इस प्रकार हम घूर्णी गति के लिए इन शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। तो जब हम उसके तीन इक्वेशन लिखेंगे तो वो भी इसी आधार पर लिखे जाएँगे। तो आइए पहले इन इक्वेशंस को लिखने की कोशिश करते हैं और उसके बाद डिराइव करेंगे कि ये इक्वेशंस आए कहाँ से। तो सबसे पहला इक्वेशन हम कंपेयर करके लिखते जाते हैं, क्योंकि अभी तक हमने कक्षा नौवीं से ही रेखीय गति, ट्रांसलेटरी गति के बारे में पढ़ा था और उसी के आधार पर हमने समीकरण को डिराइव किया, जाना। अब हम घूर्णी गति को पढ़ रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं, तो उसे रिलेट करके हम पढ़ेंगे तो वो हमें याद करने में ज़्यादा आसानी होगी। और यूँ कहें तो किसी भी इक्वेशन का जो बेसिक है वो वही रहता है, बस उसके लिखने का तरीका या रूप चेंज हो जाता है और हम उसमें मिस्टेक कर जाते हैं या कभी-कभी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो कंफ्यूज नहीं होना है, बेसिक कॉन्सेप्ट वही लगाना है। पहला इक्वेशन हम लिखते हैं v is equal to U plus A T. V क्या है? अंतिम वेग, u आरंभिक वेग, a त्वरण और t समय। मान लीजिए कोई वस्तु घूर्णी गति कर रही है और आरंभ में उसका कोणीय वेग ओमेगा जीरो से दर्शाया जा रहा है, t समय पश्चात उसका अंतिम कोणीय वेग ओमेगा से दर्शाया जाएगा। मान लीजिए ये वस्तु एक समान कोणीय त्वरण से घूर्णी गति कर रही है, तो कोणीय त्वरण को हम अल्फा से दर्शाएँगे और इस t समय में वस्तु में कोणीय विस्थापन थीटा उत्पन्न हो रहा है। अब यही चिन्ह को हम इस पहले वाले इक्वेशन के सापेक्ष रखते जाते हैं और घूर्णी गति का पहला समीकरण बनाते हैं। तो v यानी कि अंतिम वेग था, तो हम लिखेंगे यहाँ पर ओमेगा बराबर u के स्थान पर लिखेंगे, u मतलब आरंभिक वेग था तो हम लिखेंगे ओमेगा ज़ीरो प्लस ए त्वरण है तो हम यहाँ पे कोणीय त्वरण लिखेंगे अल्फा, और टी समय है तो हम यहाँ पर लिखेंगे टी। तो ये हो जाएगा ओमेगा बराबर omega zero plus alpha T. बच्चों आप लोग बोल रहे होंगे कि टी को हम लोग चेंज क्यों नहीं किए, क्योंकि टी यानी कि समय वो अदिश राशि है और अदिश राशि के लिए सभी जगह पर वही मान रहता है, वही वोटेशन नोटेशंस रहते हैं। लेकिन जब हम सदिश राशि की बात करें तो हम रेखीय से कोणीय में आ जाते हैं और इसी कारण यहाँ पर सारे नोटेशंस चेंज हो जाते हैं। अब हम दूसरा समीकरण देखते हैं। ये ट्रांसलेटरी मोशन में था s is equal to U T plus half A T square. अब इसको हम कोणीय में लिखेंगे तो ये हो जाएगा s यानी कि विस्थापन, उसके स्थान पर लिखेंगे कोणीय विस्थापन यानी थीटा, u के जगह कोणीय वेग, आरंभिक कोणीय वेग ओमेगा जीरो, t के स्थान पर t प्लस हाफ ए यानी त्वरण के स्थान पर कोणीय त्वरण अल्फा टी स्क्वायर। तो ये हो जाता है घूर्णी गति का दूसरा समीकरण। ऐसे ही तीसरा समीकरण देखते हैं, यह v square equal to U square plus two A S. अब we square यानी कि अंतिम वेग का वर्ग, तो ये लिखेंगे ओमेगा स्क्वायर बराबर आरंभिक वेग का स्क्वायर यानी कि ओमेगा जीरो का स्क्वायर प्लस टू और ए के स्थान पर लिखेंगे अल्फा कोणीय त्वरण और एस के स्थान पर लिखेंगे कोणीय विस्थापन। तो इस प्रकार ये घूर्णी गति के तीनों समीकरण हैं। अब आइए देखते हैं कि इन समीकरणों को हम कैसे व्युत्पन्न कर सकते हैं। सबसे पहले समीकरण को उत्पन्न करते हैं। सबसे पहले समीकरण के लिए हम कोणीय त्वरण का फॉर्मूला लिखेंगे। बच्चों हम जानते हैं त्वरण बराबर वेग में परिवर्तन अपॉन समय अंतराल, मतलब वेग में परिवर्तन समय के साथ साथ कैसा हो रहा है वही त्वरण कहलाता है। तो जब हम कोणीय त्वरण की बात कर रहे हैं तो हम देखेंगे कि कोणीय वेग में किस प्रकार समय के साथ साथ परिवर्तन हो रहा है। तो हम लिखेंगे कोणीय त्वरण बराबर कोणीय वेग में परिवर्तन अपॉन समय अंतराल। तो ये होगा अल्फा बराबर omega minus omega zero upon T, क्योंकि ओमेगा अंतिम कोणीय वेग है और ओमेगा जीरो आरंभिक कोणीय वेग है। इसका अंतर निकाल देते हैं तो वेग में परिवर्तन निकल जाएगा। और यहीं से हम देखेंगे omega minus omega zero equal to alpha T और ओमेगा बराबर होगा omega zero plus alpha T, और ये गति का पहला समीकरण है। अब हम घूर्णी गति का दूसरा समीकरण डिराइव करते हैं। घूर्णी गति का दूसरा समीकरण डिराइव करने के लिए हम यहाँ पर औसत कोणीय वेग का कॉन्सेप्ट लगाएंगे। हम जानते हैं बच्चों, जब हम औसत वेग की बात करते हैं तो आरंभिक वेग को अंतिम वेग के साथ प्लस करके दो से भाग देते हैं। यहाँ पर औसत कोणीय वेग की बात हो रही है तो औसत कोणीय वेग बराबर होगा आरंभिक कोणीय वेग प्लस अंतिम कोणीय वेग अपॉन टू।
अब हमने गति के पहले समीकरण में इस ओमेगा का मान देखा था, तो यहाँ से हम ओमेगा का मान रख देंगे। मतलब घूर्णी गति के प्रथम समीकरण से ओमेगा का मान रखने पर यह हो जाएगा omega zero plus omega zero plus alpha t upon two, या omega zero plus omega zero two omega zero हो जाएगा, two omega zero plus alpha t upon two. और ये टू को दोनों साइड यदि मैं डिस्ट्रीब्यूट कर दूं तो ये हो जाएगा two omega zero upon two, जहाँ से टू और टू कैंसिल हो जाएंगे तो केवल बचेगा omega zero plus one upon two alpha t. अब ये औसत कोणीय वेग का मान था। अब ये जो घूर्णी गति का दूसरा समीकरण होता है वो कोणीय विस्थापन के लिए होता है, तो हम यहाँ पर कोणीय विस्थापन का सूत्र लिखेंगे। बच्चों हम जानते हैं विस्थापन बराबर वेग इंटू समय, तो कोणीय विस्थापन बराबर होगा औसत कोणीय वेग इंटू समय। तो यहाँ लिखेंगे थीटा बराबर औसत कोणीय वेग का भी सूत्र हमने निकाला, तो इसके स्थान पर लिखेंगे हम omega zero plus one by two alpha t into t. अब टी को गुणा कर देते हैं तो ये हो जाएगा थीटा बराबर omega zero into t plus half alpha t square. और इस प्रकार हमने घूर्णी गति के दूसरे समीकरण को डिराइव किया। अब घूर्णी गति का तीसरा समीकरण देखते हैं। तीसरा समीकरण होता है omega square equal to omega zero square plus two alpha theta. अब इसको डिराइव करने के लिए हम घूर्णी गति का पहला इक्वेशन ही लेते हैं। घूर्णी गति के पहले इक्वेशन के अनुसार omega equal to omega zero plus alpha t होता है। अब इस समीकरण को दोनों पक्षों में स्क्वायर करने पर, स्क्वायरिंग बोथ साइड, हमको मिलेगा ओमेगा स्क्वायर बराबर omega zero plus alpha t का होल स्क्वायर। और यहाँ पर आप देख रहे हो कि दो टर्म्स हैं, तो यहाँ हम फॉर्मूला लगाएंगे a plus b whole square का। A plus b whole square क्या होता है? A square plus b square plus two a b. यहाँ पर भी वही सूत्र लगाते हैं हम, तो यहाँ हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर बराबर ओमेगा जीरो का square plus alpha square t square plus two omega zero alpha t. अब नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं, इसको और सिंप्लीफाई करते हैं हम। तो ये हो जाएगा omega square equal to omega zero का स्क्वायर प्लस टू अल्फा, इन दोनों टर्म से कॉमन ले लेते हैं, तो हमें क्या मिलेगा ओमेगा ज़ीरो टी प्लस, अभी दूसरे टर्म में तो टू नहीं था लेकिन हमने टू कॉमन लिया है तो इसे दो से भाग देना पड़ेगा, तो हम लिखेंगे one by two alpha t square.
और omega zero t plus half alpha t square, इसको हम देखें घूर्णी गति के गति का दूसरा समीकरण है और ये रिप्रेजेंट करता है कोणीय विस्थापन को। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं omega square equal to omega zero square plus two alpha theta, और ये घूर्णी गति के गति का तीसरा समीकरण है। तो इस प्रकार बच्चों हमने पुराने कॉन्सेप्ट को रिकॉल करते हुए घूर्णी गति के लिए तीनों समीकरण को डिराइव कर लिया और ये उतना मुश्किल नहीं था जितना ये देखने में लग रहा था। तो इस प्रकार हम पुराने कॉन्सेप्ट से जोड़ते हुए घूर्णी गति के लिए डेरिवेशंस को आगे करें तो ये हमें आसानी से याद भी हो जाएंगे और इसके लास्ट स्टेप तक पहुंचने के लिए हमसे कोई भी गलती नहीं होगी। तो इस घूर्णी गति के तीनों इक्वेशंस को देखने के बाद, इसे अच्छी तरह से जानने के बाद, चलिए इसको प्रैक्टिस करने के लिए एक आंकिक प्रश्न बनाते हैं। एक इंजन का मोटर 150 चक्र प्रति मिनट के कोणीय वेग से घूम रहा है। स्विच बंद करने पर वह 20 सेकंड में रुक जाता है। यदि उसका कोणीय त्वरण नियत हो तो बताइए कि विराम में आने के पहले वह कितना परिभ्रमण कर लेगा। इस प्रश्न में दिया गया है इंजन के मोटर का आरंभिक कोणीय वेग 150 चक्र प्रति मिनट। यहाँ हम मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। इसके लिए हम इसे 60 से भाग दे देंगे क्योंकि एक मिनट पे 60 सेकंड होते हैं। इसलिए आरंभिक कोणीय वेग ओमेगा ज़ीरो बराबर होगा 150 अपॉन सिक्सटी और इसे हम सिंप्लीफाई करें तो हमें मिलेगा 5 अपॉन टू चक्र प्रति सेकंड और हम लिख सकते हैं 5 upon two into two pi. यदि हम इसे रेडियन में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो चक्र को हम रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए टू पाई से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा, तो यहाँ से टू और टू कैंसिल हो जाएगा और हमें मिलेगा फाइव पाई रेडियन प्रति सेकेंड। इस मोटर का अंतिम कोणीय वेग ये शून्य होगा क्योंकि मोटर तो रुकने वाला है, इसलिए अंतिम कोणीय वेग शून्य होगा। 20 सेकंड के पश्चात यानी t बराबर 20 सेकंड के पश्चात ये मोटर बंद हो जाएगा, इसलिए इस मोटर का अंतिम कोणीय वेग ओमेगा बराबर शून्य होगा। अब घूर्णी गति के पहले समीकरण से हम लिख सकते हैं ओमेगा बराबर omega zero plus alpha t और इसे और इस समीकरण में सारे मान रखने पर हमें मिलेगा zero equal to five pi plus alpha into twenty और यहाँ से अल्फा बराबर होगा minus five pi upon twenty equal to minus pi upon four. अब समीकरण सेकंड से हम लिख सकते हैं थीटा बराबर omega zero t plus half alpha t square. यहाँ मान रख देते हैं तो थीटा बराबर होगा five pi into twenty plus one by two bracket के अंदर minus pi by four into twenty square और थीटा बराबर मिलेगा 100 pi minus fifty pi equal to fifty pi. और और इस प्रकार परिभ्रमणों की संख्या होगी theta upon two pi equal to fifty pi upon two pi equal to twenty five.